हाई गाईज वेलकम यूर फेवरेट यूटूब चैनल पेशल केर अंसर्व आज मैं फ्रेंज आपको एक टैन रिबूविंग बना के दिखाऊंगी यह आपका बोडी का टैन रिबूब करेगा हैंड का आपका बैक साइड का टैन को रिबूब करेगा फिंस फैंसी डेस पहनने के टाइम में जाला तर मार्केट में स्लीपलेस ही विखता है तो हम लोग उसको ट्राइब ही करते हैं और उसको पहन के हम लोग को अच्छा भी लगता है क्योंकि इस गर्मी के सिजन में कैसे रिमूब करेंगे उसके ऊपर आज मैं बहुत अच्छा एक टिप्स बना के लेके आई हूं इस टिप्स को इस्तमाल करने से फ्रेंस आपका टैन ये एक दम ही रिमूब कर देगा और उसके साथ ही साथ आपका स्कीन को फ्यार और ग्लोइंग भी बनाएगा तो चलिए अपने बॉडी का टैन को रिमूब करेंगे इस वीडियो को देखने से पहले जो लोग मुझे फर्स टाइम देख रहे हैं तो देखिए मेरे वीडियो की नीचे एक रेट कलर का बटन है सब्सकाइब बटन इसको क्लिक कीजिए और मुझे सब्सकाइब कर लीजिए क्यूंक आपके पास एक notification पहुच जाएगा और सब्सकाइब करने का और एक फायदा है फ्रेंज सब्सकाइब करेंगे तो आप मेरे फ्रेंट बन जाएंगे आप मुझसे कोई भी beauty related जानकारे लेना चाहेंगे तो मैं जरूर कोशिश करूँगी उसके उपर वीडियो बनाके आपको दिखाने के लिए आज का वीडियो भी requested वीडियो है मैं ज्यादा तर रिक्वेस्टेट वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ तो चलिए फ्रेंज अभी देख लेते इसके लिए आपको क्या कर लेना है इसके लिए पहले ही तो मैं ले रही हूँ दही को दही बहुत अच् पाउडर यानि चावल का आटा या राइस फ्लावर तो चलिए भी मैं इस पैक को बना लेती हूँ और इस पैक को बनाने के बाद मैं अपने उपर अपलाई करके भी दिखाऊँ इसके लिए आपको लेना है एक चमच खटा दही मीठा नहीं खटा यानि साधा दही और इसम करना है आधा चमच हनी एट करना है और आधा चमच लेमन एट करना है और इन सभी को अच्छे से मिस्ट कर लेना है इसी हो गया है अभी मैं इसको अपने उपर अपलाई करके आपको दिखाऊँगी मैं अपने हाथ में इसको अपलाई करूँगी ज्यादा तर स्लिपलेस पैननी के बरजे से हम लोगों का यहां पे टैन आता है मेरा भी थोड़ा बहुत टैन आ गया है तो मैं इसको अभी अपने उपर अपलाई करेके इसका इंस्टेंट रिजल आपको दिखाऊँगी इसको लगा के आपको आधा गंट रख देना है आधा गंटे बाद जब फुल ड्राई को जाएगा फुल ड्राई करना है फुल ड्राई होने के बाद इसको थोड़ा सरब करके गोल्ड वाडर के साथ धो लेना है पॉड़ी में भी लगा सकते हैं जहां पे भी आपको टैन आया है वहां पे इसको इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और इस पैट को फ्रेंस आप धूप से आने के बाद यानि धूप से डिटन जब भर पे आ रहे हैं तब एपलाई कीजिए तो आपको अच्छा बिनिफिट बिल होके आपको इसका रिजल दिखाए यह आधा घंटा मेरा बीट चुका है अभी पैक फुल ड्राई है अभी मैं इसको रप करती भोलू ही पहले मुझे रप करना है अच्छे से रप करना है काकी पूरा तो टैन है वो रिमूफ हो जाए मैं स्रिव अपने हाथ में लगाके इ इसको एपलाई कर सकते हैं और इसका बेनिफिट ले सकते हैं इसको पूरत होके इसका रिजल दिखाने के लिए आपको देखिए फिंस मेरे हाथ में जो टैन्ग था पूरा रिमूफ हो चुका है एक दम भी नहीं है तो परिंस को जरूर ट्राई कीजिए और बेनिफिट लेजिए इसको तो मैं एक ही दिन एपलाई करके दिखा ले हूँ आप इसको मैं जैसे जैसे बोली हूँ जैसे आप एपलाई करेंगे तो आपको मेरे से प्रितार रिजल भी ही अधि मैं पोच के भी दिखाती हैं आपको मेरे हाथ को अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और अपने बहुत सावे फेंट के साथ इसको शेर कीजिए ताकि वो लोग भी इसका बेनिफित लें पाएं बच्छे फिल्गिजें ङाँ